I'm superhuman.
एक फायरिंग और हुई 18 जून 2023 को ब्रिटिश कोलंबिया में गुरुद्वारे के बाहर। हिंदुस्तान का वांटेड आतंकवादी निज्जर मारा गया। उसके कुछ महीनों बाद ट्रूडो आते हैं जी ट्वेंटी में शिरकत करने के लिए। ऑप्टिक्स पढ़ने वाले, बॉडी लैंग्वेज पढ़ने वाले कहते हैं ही वॉज़ सल्किंग। गर्मजोशी नहीं दिख रही थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो के बीच। फिर उनका प्लेन भी खराब हो जाता है।
नहीं नहीं।
क्या भारत ने जस्टिन ट्रूडो को अपना प्लेन ऑफ़र किया था जाने के लिए वापस?
जो मुझे याद है आ, क्या था,
And they said no.
I think they were waiting for the plane to be repaired.
Sir, ऐसा कभी होता है कि प्लेन रिपेयर नहीं होगा तब तक राष्ट्राध्यक्ष एक देश में रुका रहेगा?
नहीं, हो, हो जाता है, वो सब लोग अपने ही प्लेन में जाना चाहते होंगे ना। देखिए, ये कर्टसी थी कि वो उनका प्लेन नहीं चला तो हमने कर्टसी में ऑफर किया, तो he took a thing.
जी।
I mean, people did not frankly, माने it was not read in in a wrong way.
हमारे प्रधानमंत्री ने Okay. और बातचीत के दौरान हमारे प्रधानमंत्री ने उनसे कहा, जो सिख अलगाववादियों के प्रदर्शन चल रहे हैं Canada में, उन पे बात हुई थी
हाँ, हुई थी, हुई थी। जब, जब, जो, जो इस पे जो, जो अलगाववादी और जो एक्सट्रीमिस्ट जो हैं, उनके जो वहाँ जो अलग-अलग जो एक्टिविटीज़ और प्रदर्शन वगैरह जो हुई थी उस पर हम लोग, देखिए हमारी पोजीशन शुरू से है, पब्लिक पोजीशन प्राइवेट पोजीशन एक ही है कि वहाँ उनको इतना पॉलिटिकल स्पेस नहीं देना चाहिए। ये ना तो हमारे हित में है, ना Canada के हित में है, ना रिश्तों के हित में।
कि वो भारत विरोधी गतिविधियों का अड्डा बन जाए। क्या ट्रूडो ने निज्जर की हत्या का मामला उठाया था पीएम से बातचीत के दौरान?
उन्होंने जिक्र किया था, हाँ, और पीएम ने कहा था कि अगर आ, आ, भारत के बारे में कोई सूचना है, अगर वो हमें सूचना दे, हम उसकी जांच जरूर करवाएंगे।
उन्होंने सूचना नहीं दी।
जो मुझे पता है, नहीं उन्होंने तो नहीं दी, उस समय तो नहीं थी, मैं उपस्थित था।
18 सितंबर को वो अपनी पार्लियामेंट में बोलते हैं, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India. He categorically states this. And the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar, जिसे वो सिटीजन कह रहे हैं, हमारे लिए वो आतंकवादी है। Trudeau said in a speech to the House of Commons. और उसके बाद उन्होंने अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस को भी ब्रीफ किया। हमारा रिस्पॉन्स क्या था सर इस पे?
नहीं, हमारा रेस्पॉन्स ये था कि अगर ये आपने मैंने इंतज़ाम तो लगाया है, अगर आपके पास कुछ सबूत है या कुछ सूचना है तो दीजिए हमें, we are prepared to look at it.
हम्म।
और ये और यह अभी तक हमारा पोजीशन
फिर हमने 22 सितंबर को हमने वीज़ा इशू करना बंद कर दिया।
नहीं, वीज़ा उसने, उसका कारण कुछ और था। क्या हो रहा था कि हमारे जो वहाँ जो डिप्लोमेट्स जो हैं उनके उन उनके उनको धमकी दी जा रही थी, उनको लग रहा था कि वो कहीं अनसेफ हैं, वहाँ उनको कोई प्रोटेक्शन नहीं था।
सर, Canada की सरकार हमारे राजनयिकों की सुरक्षा सुनिश्चित नहीं कर पा रही थी।
उस समय नहीं।
ओके,
तो तो मुझे लगा यहाँ कि आ, आ, हमें अपने जो कर्मचारी जो हैं हमारे जो वहाँ जो डिप्लोमेट हैं उनको इस स्थिति में नहीं डालना चाहिए कि जहाँ वो खुद आ, खुद संकट में हो, कोई डेंजर उनके खिलाफ कुछ हो। तो इसीलिए हमने कहा सोचा कि इससे अच्छा कि हम कुछ समय के लिए वीज़ा सर्विसेज रोक दें।
नवंबर तक स्थितियां ठीक हो गई क्योंकि हमने सर्विस बहाल कर दी।
हाँ, क्योंकि फिर उसके बाद जब हमने और हमने उनको समझाया, कैनेडियन सरकार को समझाया कि इसके इसका कारण क्या है।
हम्म
फिर जब हमें प्रोटेक्शन मिला तो जैसे ही प्रोटेक्शन मिला तो हमने वीज़ा सर्विसेज रिज्यूम की।
हम्म
तो वीज़ा रोकना और वीज़ा वापस लाना इसका कोई राजनीतिक कारण नहीं था, इसका एक किस्म से सिक्योरिटी कारण था।
और जब हमने यहाँ पे 41 डिप्लोमेट्स को Canada के कहा जाने के लिए
इसके दो कारण थे। एक कि हर देश जो है, हर देश का हक होता है कि जितने हमारे डिप्लोमेट्स होते हैं किसी देश में, हम उस उस देश के डिप्लोमेट्स जो है, क्योंकि एक पोजीशन के लिए एक पोजीशन, हाँ उस उस हाँ तो इनके हमसे ज़्यादा डिप्लोमेट थे।
उतने ही प्रोपोर्शन में अपने यहाँ अलाउ करें।
और हमको ये भी लग रहा था कि Canada की नीति जो है ये भारत के एक हमारे यहाँ माने एक किस्म से वो हमारे डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में इंटरफेयर कर रहे थे और इसका इस इसको हमें रोकना चाहिए।
अच्छा, क्योंकि सर है क्या, 25 जनवरी का मेरे पास जॉडी थॉमस का इंटरव्यू है जो उन्होंने सीटीवी को दिया। उनसे पूछा गया कि क्या भारत Canada के आरोपों की जो जांच है उसमें मदद नहीं कर रहा है, तो रिस्पॉन्स आता I wouldn't describe them as not cooperating. लेकिन अगले ही महीने Canada में जो हमारे उच्चायुक्त हैं संजय वर्मा, उनका ग्लोब एंड मेल में इंटरव्यू आता है जिसमें वो कहते हैं हम Canada का कोई सहयोग नहीं कर रहे क्योंकि हमें पुख्ता सबूत नहीं मिले। ये दो कॉन्ट्रास्टिंग स्टेटमेंट है।
नहीं देखिए, ऐसा है, अलग अलग लोग, क्योंकि जो आप जो कर रहे हैं कि आप किसी का स्टेटमेंट ले रहे हैं फिर मेरे से पूछ रहे हैं कि आप इस पर कमेंट करिए। नॉर्मली मेरे स्टेटमेंट पे दूसरे लोग कमेंट करते हैं, मैं मैं दूसरे के स्टेटमेंट पे नहीं नहीं ऐसा से देखिए ऐसा है, अब अभी जो है हमारे दोनों सरकारों के बीच में बातचीत चल रही है।
नहीं नहीं, मैं तो देश का स्टेटमेंट जानना चाह रहा हूं। आप हमारे देश के हमारे विदेश मंत्री हैं, ये दो अलग अलग देशों के राजनयिकों के बयान है, मैं देश की स्थिति जानना चाह रहा हूं।
हाँ, तो मैं भी अपने उनके जो विदेश मंत्री जो हैं, मैं हाल ही में मिला था म्यूनिक में, पिछले पिछले महीने मिला था।
हम्म
और तो हमारे सिस्टम्स के बीच में बातचीत चल रही है। हमारा अभी भी पोजीशन है कि अगर भारत के बारे में कुछ ऐसी कोई खबर हो, कोई सूचना हो, कोई सबूत हो, बेशक हमें दीजिए। हमारे यहाँ कोई लीगल प्रोसीडिंग होगा तो हम वो
क्योंकि उन्होंने अभी तक चार्जशीट भी फाइल नहीं की है निज्जर मामले में।
हाँ तो तो अगर आप इसको देखेंगे कि यूएस ने हमें कुछ कंक्रीट इंफॉर्मेशन दी, इन्होंने इंफॉर्मेशन दी,
फाइनेंशियल टाइम्स में खबर छपने के पहले दे दी थी।
इंफॉर्मेशन दी मुझे, हाँ दी होगी। तो तो हमने जो जो जांच जो हमारे यहाँ शुरू करनी थी, क्योंकि अगर कुछ गैर कानूनी हुआ है तो ये हमारे हित में भी है कि हम इसका पता कराएं।
सी सी वन ने इतनी लापरवाही क्यों बरती कि एफबीआई के एजेंट को ही सुपारी दे दी?
देखिए, I have no idea, I have no idea कि जो जो आपने देखा है या पढ़ा है वो सच है नहीं है, सबूत है नहीं है।
I am just quoting US Justice Department.
That is okay, you have every right to quote.
But Gurpatwant Singh Pannun has no right to threaten us. पर वो कनाडा और अमेरिका का सिटीजन है और लगातार एक सोवरेन स्टेट को इंडिया को धमकी दे रहा है। Are we raising this issue sir?
Yes, we have raised this issue, not only about him. We have raised this issue about Khalistani activities, about terrorism, about violence, about extremism. Wherever.
What is their response? Because they are not clearly doing anything about it.
No, correct, correct. Look, I, I,
Consulate पे प्रदर्शन होते हैं।
नहीं, तो, तो मेरा आ, पहले भी बयान ये था और अभी भी मेरी पोजीशन ये है कि आ, जो तर्क जो हमें दिया जाता है कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच मुझे नहीं लगता ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है, मुझे ये लगता है कि ये misuse of freedom of speech है।
हम्म।
कि और मैं उनसे पूछता हूँ कि अगर मान लीजिए आपके खिलाफ ऐसे माने घटनाएं या ऐसे प्रदर्शन होते, हाँ हाँ नहीं नहीं, मैं जनरली मैं कह रहा हूँ कि तो तो ये जो कहना कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये ये ठीक नहीं है।
हाँ, उनकी दिल्ली में एम्बेसी है, अगर इस तरह से उनके कॉन्सुलेट पे embassy,
This is to be taken more seriously than that.
what was their response जब हमारे सैन फ्रांसिस्को में कॉन्सुलेट पे हमले हुए?
वो कह रहे हैं कि वो उसका इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं।
Are you satisfied with their investigation?
I have to see the results of it.
Results अभी तक नहीं मिले हैं।
नहीं
क्या जो बाइडेन हमारी रिपब्लिक डे परेड में आने वाले थे और इन सब चीज़ों के बाद उन्होंने इनकार कर दिया?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि इसका कोई कनेक्शन था।
Was he invited?
बात बातचीत चल रही थी क्योंकि हमारे मन में था कि हम क्वाड की मीटिंग करें, तो तो क्वाड की मीटिंग के, के लिए माने उनके हमें माने तीन लोगों की सहमति चाहिए थी, जो हमारे तीन जो सहयोगी, हाँ सहयोगी जो हैं, और तो शेड्यूलिंग के कारण ना क्वाड हुआ ना वो रिपब्लिक डे का जो जो निमंत्रण जो है nor was that feasible.
Hmm Japan, Australia, America. I found it very interesting इस किताब में जब आप क्वाड वाला चैप्टर लिख रहे हैं तब आप रामायण का प्रसंग लिखते हैं कि चारों भाई बिल्कुल अलग हैं, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, विचार अलग अलग हैं, लेकिन चारों जब साथ में खड़े होते हैं तो बाहरी बाहरियों को देखें सब एक जैसा है। This is the reference you are giving for US, Japan and Australia. अभी हमारे इंडो पैसिफिक इंटरेस्ट इतने मैच हो गए हैं सर?
इंडो पैसिफिक में हमारे इंटरेस्ट यस बहुत माने नज़दीक है कि कि जो उतने हैं कि साथ काम करने का एक किस्म से आधार बन जाता है।
हम्म
तो तो मैं ज़रूर कहूँगा कि इंडो पैसिफिक में जो हमारी जो साथ जो कोलैबोरेटिव एक्टिविटीज़ जो हैं ये ये आगे बढ़ सकती हैं, इसमें आगे बढ़ भी चुकी।
हम्म।